हलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उमेद करता हूँ अच्छे होंगे दोस्तों, आज हम बात करेंगे फलों को सही समय पर खाने की दोस्तों, फल हमारे लिए बहुत फाइदे मन्द होते हैं पर सभी फल की अपनी-पनी कुछ खासियते होती हैं जिसे हम जादतर नहीं जानते और इसी वज़र से हम फलों का गलत समय पर भी सेवन कर लेते हैं जिस वज़र से हमें फाइदा तो नहीं होता, उल्टा हमें नुकसान हो जाता है तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे सेव को, सेव को सही समय पर खाने की दोस्तों सेब एक ऐसा फल है जिसे लोग कभी भी खा लेते हैं लेकिन आपको बता दें सेब को रात में कभी भी नहीं खाना चाहिए दोस्तों रात को सेब खाने से हमारे शेरीर में ऐसिड ज्यादा बनने लगता है रात को अगर एसिड बनेगा तो डाइजेशन की समस्य हो सकती है पेट की कोई भी बीमारी हो सकती है दिन में आप कभी भी सेप खा सकते हो लेकिन रात को सोते समय सेप को हमें बिल्कुल नहीं खाना है जो हमाई सोस्ते के लिए अच्छा नहो दोस्तों कुछ लोगों को देखा गया है कि सेप तो खाते हैं पर उसका छिलका वो उतार देते हैं अंदर के सफेज सफेज भाग वो खाते हैं सेप का दोस्तों आप क्या चीज अपने हाथों से कितने बड़ नुकसान कर दो जो अपने हाथों से आप सेब का छिलका उतार गव सेब का छिलका दोस्तों बेरेंध हम देश से बचाता है इसमें एक प्रकार का ऐसा तत्व पाया जाता है जो फेपणों को सुचारू रूप से काम करने में मदद करता है दोस्तों ये बिलेट शूगर के इस तरको भी नियतित करता है दोस्तों क्या आपको पता है सेब के छिलके में फाइबर पाया जाता है वो फाइबर जो मोटापा और शरीर के चर्वी को कम करने मदद करता है तो दोस्तों सेब हमें पूरा खाना चाहिए तो दोस्तों सेब के बताई वह तरीक अगर समझ में आ गए हो तो फिर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए कोई बास समझ में नाई हो तो कमेंट्स कीजिए और कोई अगर नए नुश्के की बात आप जानना चाहते हैं तो आप मझे कमेट सकाके बताईए मैं उसका बताऊंगा मिलते हैं पर अपनी नेक्स्ट वीडियो में